हाय एवरीवन, तो दोस्तों I think आप सभी Lalit Narayan Mithila university Darbhanga part third English honours के स्टूडेंट्स होंगे। दोस्तों LNMU में पेपर 5 के एग्जामिनेशन में एक अनसीन पोएम का सेगमेंट हर साल आता है और वो फिक्स सेगमेंट है। अनसीन पोएम वाले सेगमेंट में क्या होता है, एक शॉर्ट पोएम होते हैं और वो पोएम 20 मार्क्स का होता है। आंसर के तौर पे हमें केवल और केवल उस पोएम को एक्सप्लेन करना होता है और हर साल क्वेश्चन नए-नए आते हैं, कभी भी क्वेश्चन इस सेगमेंट में रिपीट नहीं किए हैं। आप सभी का बार-बार क्वेरी आ रहा था, बार-बार मैसेजेस आ रहे थे कि 2017 से लेकर के 22 तक जो जो पोएम आए हैं उन सभी पोएम के बारे में थोड़ा बहुत आप मुझे बता दो कि पोएम का नाम क्या है और किसके द्वारा लिखा गया है, क्योंकि ये बेसिक चीज़ें हैं। तो आज की इस वीडियो में जनरली हम यही कवर करेंगे, आपको बताएंगे कि पोएम का नाम क्या है और किसके द्वारा लिखा गया है। अगर आप कहोगे तो मैं हर एक पोएम का 2017 से लेकर के 2022 तक जितने भी पोएम आए हैं हर एक पोएम के ऊपर सेपरेट वीडियो बनाएंगे जिसमें हम उस पोएम को एक्सप्लेन करेंगे। एक चीज़ याद रखिएगा, अनसीन पोएम वाले सेगमेंट में अभी तक जो भी सवाल पूछे गए हैं उनमें से एक भी क्वेश्चन रिपीटेड नहीं है, इसीलिए बस आप केवल और केवल थोड़ा बहुत ये समझ लेना कि किस पोएम का ये, आ, किस पोएम का ये लाइन है और किसके द्वारा लिखा गया, क्योंकि क्वेश्चन तो रिपीट करते नहीं, इसीलिए आप, आ, एग्जाम्पल के तौर पर इसे कवर करना, ये नहीं कि मैं हर एक क्वेश्चन को कवर कर लूँगा तो ये क्वेश्चन आएगा ही नहीं, ये बिल्कुल फिक्स नहीं है। चलिए अब मैं क्वेश्चन पेपर का रिव्यू करना शुरू करता हूं। दोस्तों ये जो छोटा सा पोएम आप देख रहे हो, ये पोएम 2022 के एग्जामिनेशन में पेपर 5 में अनसीन पोएम के अंदर पूछा गया है और इस पोएम का नाम है दोस्तों अपेरेंटली विद नो सरप्राइजेस। क्या नाम है? Apparently with no surprises. और इसके जो राइटर है, इस पोएम के जो राइटर है उसका नाम है एमिली डिकिंसन। तो ये हो गया 2022 का क्वेश्चन पेपर। अब हम 2021 के ऊपर आते हैं। दोस्तों ये जो पोएम आप देख रहे हो, ये पोएम पेपर 5 में अनसीन पोएम के अंदर पूछा गया 2021 ईस्वी में और इस पोएम का नाम है Egypt's might is tumble down. क्या नाम है? Egypt's might is tumble down. और इसके राइटर के नाम है मैरी एलिजाबेथ कॉलेरिस। क्या नाम है? Mary Elizabeth Coleridge. तो ये हो गया 2021 का क्वेश्चन पेपर। अब हम 2020 की ओर चलते हैं। दोस्तों ये जो पोएम आप देख रहे हो, ये पोएम 2020 ईस्वी के अंतर्गत पेपर 5 में अनसीन पोएम सेक्शन के अंतर्गत पूछा गया है और इस पोएम का नाम है riches I hold in light esteem, जिसके राइटर है एमिली जॉन ब्रॉन्टे। इस पोएम का क्या नाम है?
Riches I hold in light esteem. और राइटर के क्या नाम है? Emily John Bronte. तो ये हो गया 2020 का क्वेश्चन पेपर। अब 2019 की ओर आते हैं। दोस्तों ये जो आप छोटा सा पोयम देख रहे हो ये 2019 में पूछा गया है और इस पोयम का नाम है वांट्स। क्या नाम है? वांट्स। और इसका राइटर कौन है? फिलिप लार्किन। यानी कि 2019 में पोयम सेक्शन के अंतर्गत जो पोयम पूछा गया है उस पोयम का नाम है वांट्स और राइटर का नाम है फिलिप लार्किन। तो ये हो गया 19 का क्वेश्चन। अब 2018 के क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। दोस्तों ये जो छोटा सा पोयम आपको दिख रहा है ये है 2018 का क्वेश्चन पेपर जो कि पेपर 5 में अनसीन पोयम के अंतर्गत पूछा गया है और इस पोयम का नाम है I love all beauteous things. क्या नाम है पोएम का? I love all beauteous things. और इसके राइटर कौन है? राइटर है रॉबर्ट समरब्रिज। क्या नाम है? रॉबर्ट समरब्रिज। तो ये हो गया 2018 का क्वेश्चन। अब 2017 के क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। देखिए ये जो छोटा सा पोएम आपको दिख रहा है ये 2017 में पूछा गया है और इस पोएम का नाम है हार्लेम। क्या नाम है? हार्लेम। और इसका राइटर कौन है? इसका राइटर है लैंगटन ह्यूज। कौन है? लैंगटन ह्यूज। तो दोस्तों यही है 2017 से लेकर के 2022 तक पेपर 5 में अनसीन पोएम के अंतर्गत पूछे गए पोएम।